दोस्तों, Motorola Moto G13 ये Realme को टक्कर देने वाला है, जो कि लो बजट की स्मार्टफोन है। शुरुआत मैं कर रहा हूँ इसमें डिस्प्ले से, जो कि 6.5 इंच की HD plus display पर लॉन्च किया जा सकता है और यहाँ पे LCD panel पर स्क्रीन देखने को मिल सकती है, जो कि वाटर ड्रॉप नॉच स्टाइल में बनी हुई है। अगर मैं फाइनली इसको चिप प्रोसेसर के लिए बात करूं तो इसमें 2.2 गीगाहर्ट्ज़ क्लॉक स्पीड वाला ऑक्टा कोर प्रोसेसर देने की बात की गई है। हालांकि इसमें जो G13 में 5G phone में चिपसेट कौन सा होगा ये अभी तक जानकारी साफ नहीं है। ये 5G तो होना ही है। और फाइनली अगर मैं इसमें स्टोरेज के लिए बात करूं तो इसमें आपको एक बड़ा सा वेरिएंट हो सकता है जो कि 12 GB RAM पर लॉन्च होगा और 512 GB तक इंटरनल स्टोरेज होगा। और वहीं Moto G30 5G के जो बेस वेरिएंट हो गए ना, वो आपको 4 GB RAM memory card दे सकते हैं। बात भी जाने माने टिप्सर सर्टिफिकेशन के सामने जो आई थी कि इसमें 128 GB का इंटरनल स्टोरेज दी जा सकती है और इस बात को भी इग्नोर नहीं करना चाहिए क्योंकि ये टिप्सटर्स हैं जो कि स्टोरेज के बारे में जानकारी दिया है। ये 5G phone अलग अलग देश में अलग अलग रैम स्टोरेज पर डिपेंड करेगी। और मैं अगर इसमें बात करूं इसके कनेक्टिविटी को लेकर, तो यहाँ पे ये चीज़ अभी तक उन्होंने साफ़ नहीं किया है। जैसे कि एक चीज़ यहाँ पे दिखाई दे रही है कि 2.2 गीगाहर्ट्ज़ क्लॉक स्पीड वाला, जैसे कि मैंने वीडियो के शुरुआत में बताया है। और यहाँ पे जो कनेक्टिविटी के हिसाब से अगर मैं आपको बात करूँ, जैसे कि ये XT23312 के मॉडल के हिसाब से सर्टिफाइड हुआ है, तो ये साफ़ इतना है, बाकी और एक्स्ट्रा कुछ इसमें नहीं है। कैमरे को लेकर अगर मैं आपको बताऊं तो इसमें आपको सबसे जो डुअल रियर कैमरा का सेटअप दिया जा सकता है इसमें, और 50 मेगापिक्सल का प्राइमरी सेंसर के साथ 2 मेगापिक्सल का सेकेंडरी लेंस शामिल होगा। वहीं सेल्फी और वीडियो कॉलिंग के लिए इस फ़ोन में 8 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा दिया जा सकता है। और अगर मैं बैटरी को लेकर बात करूं दोस्तों, तो इसमें आपको पावर बैकअप के लिए moto G13 5G में 5000 mAh की बैटरी दिए जाने की बात है। और ये मार्केट में 4G के भी साथ आ भी सकता है। और अगर फाइनली हम प्राइस को लेकर बात करें इसमें, तो जैसे कि ये प्राइस में जैसे कि थाईलैंड में थाईलैंड में ये स्मार्टफोन को लॉन्च किया गया है, जो कि वहाँ के NBTC America के FC certified हो चुके हैं और फ़ोन के अलग अलग फीचर्स सामने भी आ चुके हैं। तो BIS listing में साफ कर दिया है कि ये आपको जो प्राइस होगी इंडियन के हिसाब से, हालांकि कुछ ऑफिशियली तरीके से कंफर्म नहीं है कि ये इंडियन मार्केट में लॉन्च करेगी या नहीं करेगी, या फिर moto g13 launch के अगले साल 2023 में होने की उम्मीद बताई जा रही है। 2022 में तो बिल्कुल ही उम्मीद नहीं किया जा सकता है। तो फिलहाल के लिए दोस्तों जैसा कुछ होगा मैं आपको ज़रूर से बताऊंगा। अभी के लिए वीडियो अगर पसंद आएगी प्लीज़ लाइक करना, शेयर करना। मिलता हूँ मैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर।